हजारी बाग के बढ़का गाउं इस्थे पैंटी पीसी साइट ऑफिस के निकट अपराधियों ने रित्विक कमपणी के एक अधिकारी की गोली मार कर हत्या कर दी है अधिकारी का नाम शरद बाबू है जो हैदराबाद के रहने वाले हैं बताया जो रहा है कि अपने कार्याले में गाड़ी से बैट कर जा रहे थे उसी दौरान दो अपराधी मोटर साइकल पर उन पर ताबर तोड गोलियां चला दिया जिस घटनस्तल पर ही शरद बाबू की मौत हो गई वहीं उनका बोडिगाड राजेंद्र पसाद गंभी रूप से घायल है जिसका इलाज हजारी बाग के आरोग्य मस्पताल में चल रहा है रित्विक कमपणी एंटीपीसी के लिए कोल उत्खनन का काम करती है गट्टा के बारे में बताया जा रहा है कि अपराधी पीछे से पीछा करते हुए आ रहे थे और इसी दोरान दो मोटसाइकल सवार अपराधी पीछे से गोलिया चलाना शुरू कर दिये बाडिगार्ड गाड़ी के पीछे बैठे थे जिनहें और रित्विक कमपणी के अधिकारी आगे बैठे वे थे और उन्हें भी गोली मार दी जिससे घटनास्तल पर ही उनकी मौत हो गई घटनास्तल के बाद पूरे इलाके में गस्ती तेज कर दी गई है और अपराधियों की धर पकड़ के लिए उपरेशन चलाया जा रहा है वहीं घटना की जानकारी मिलने के बाद हजारी बाग स्पी मनोज रतन चौथे अस्पताल पहुंचे है और कंपणी के वरिये पताधिकारियों से घटना के बारे में विस्तुरत जानकारी ले रहे है इस मामले को लेकर कंपणी की ओर से किसी भी तरह का बयान नहीं दिया गया है अभी एक गंटा पहले करीप सुचना मिली थी कि बढ़कागाव में जो फॉरेस्ट का गेस्टाउस है वहाँ पे गोली चली है तो गटना में एक रिट्पिक कंपनी जो चट्टी बरियातु में माइनिंग प्रोजेक्ट का काम कर रही है उसके जो प्रादिकारी है मिस्टर शरत कुमार उनको गोली लगनी की सुचना थी और उनके साथ हमारा जारखन पुलीस का हजरिवाग जीला से दिया हुआ एक बॉडिगार्ड पी था उनको भी गोली लगनी की सुचना थी अभी में यहां पहुंच करके देखा हूँ तो अनफोर्शनेटली जो शरत कुमार उनको ब्रादेट किया गया था उनका देहान हो गया है और जो हमारा बॉडिगार्ड है उनको पेट में गोली छूकर के निकल गई है उनकी कंडिशन अभी स्टेबल है डॉक्टर साब ने जो चीजे है वह लोग इन्वेस्टिकेशन करेंगे और इन्वेस्टिकेशन के पशाथ ही कौन अपरादी है कौन गुठ है किस वज़े से बाइनिंग हुई है इन सभी चीजों का पता लगाना मुझे लगता है कि संबब हो पाएगा